Maharashtra में BJP ने चुनावी तैयारियां तेज कर दी हैं। दूसरे राज्यों के नेताओं को महाराष्ट्र में उतारा जा रहा है। कई केंद्रीय मंत्री समेत BJP के बड़े दिग्गज नेताओं को जिम्मेदारी दी जा रही है। महाराष्ट्र का वो दौरा कर रहे हैं। BJP के दिग्गज नेताओं ने राजनीतिक हालात जाने हैं। कई राज्यों के नेताओं ने जाना महाराष्ट्र का हाल। महाराष्ट्र की अलग अलग विधानसभाओं का दौरा किया जा रहा है BJP के नेताओं की तरफ से। BJP हेडक्वार्टर में महाराष्ट्र को लेकर बड़ी मीटिंग भी हुई है। महाराष्ट्र के राजनीतिक हालात पर फीडबैक इन दिग्गज नेताओं की तरफ से आला कमान को दिया गया है। तो प्रभारी भूपेंद्र यादव, शिव प्रकाश, प्रहलाद पटेल, नरोत्तम मिश्रा समेत कई नेता इस बैठक में शामिल हुए। सीधे आपको लेकर चलेंगे, हमारे साथ हमारे सहयोगी गणेश ठाकुर इस समय मौजूद हैं। जरा जानते हैं गणेश से किस तरीके से महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव को लेकर BJP ने ग्राउंड से फीडबैक लेकर तैयारियों का सिलसिला शुरू कर दिया है। गणेश
जी बिल्कुल, देखिए पिछले कुछ महीनों से ही खासतौर पे उत्तर प्रदेश, एमपी और गुजरात, इन तीन राज्यों के आला नेता मंत्री महाराष्ट्र में कैंप कर रहे हैं और यहाँ पर जीत का फॉर्मूला किस प्रकार का होगा इस पर उनकी चर्चा चल रही है। प्रभारी भूपेंद्र यादव और अश्विनी वैष्णव इनके साथ में और महाराष्ट्र के इतर जो नेता हैं उनके साथ में। खासतौर पर इन सभी नेताओं को यहाँ इसलिए उतारा गया ताकि एक न्यूट्रली अनबायस तरीके से सीट शेयरिंग हो या उम्मीदवारों का चयन किया जाए और सारी रिपोर्ट पीएम मोदी और अमित शाह तक पहुंचाई जाए, जिसको लेकर एक स्ट्रैटेजी बनाने की तैयारी है। तो इसीलिए इन सभी नेताओं ने महाराष्ट्र के अलग अलग खासतौर पर ग्रामीण भागों पर जाकर जायजा लिया, वहां पे लोगों से बात की, जो उम्मीदवार उनसे मुलाकात की, कैडर से बात की। उसके बाद में एक रिपोर्ट तैयार की जिस पर अब बैठक चल रही है। इसमें इस समीक्षा बैठक में जो इन्होंने पाया उसको संक्षिप्त रूप से यहाँ रखा जाएगा और उसी के आधार पर आगे आने वाले कुछ दिनों में शायद उम्मीदवारों के चयन किए जाएंगे और उनकी यादी जाहिर सार्वजनिक की जाएगी।
जी,
तो उसको लेकर आज इस बैठक में चर्चा होगी और इस रिपोर्ट के आधार पर ही उम्मीदवारों का चयन किया जाएगा।
और फिलहाल जिस तरीके की तस्वीर बन रही है महाराष्ट्र की सियासत में, उसमें महायुति में BJP अपनी भूमिका और सीट शेयरिंग में अपनी पोजीशन किस तरीके से देख और आंक रही है गणेश, इसको लेकर क्या जानकारी है?
देखिए रोमाना, यहाँ पर खींचतान तो चल रही है क्योंकि जिसके सबसे ज्यादा विधायक होंगे उसी का मुख्यमंत्री होगा। ये दोनों ही, यानी महाविकास आघाड़ी हो या महागठबंधन हो, इन दोनों की तरफ चर्चा है। तो भाजपा कह रही है कि हम यहाँ पे बड़े भाई के तौर पे उस रोल में रहेंगे, तो 170 से 180 सीटें भाजपा दावा कर रही है क्योंकि उन्हें बाकी छोटे पक्षों को भी टिकट देना है, उम्मीदवारी देनी है। उसके बाद में शिवसेना, शिंदे गट और अजीत पवार एनसीपी, इनके बीच में 118 या 120 सीटों के बीच में जो भी फॉर्मूला तय होगा। तो इसीलिए अभी तीनों ही पार्टियां ज्यादा से ज्यादा सीटें मांगने के लिए ताकत लगा रही हैं। जैसे अजीत पवार कह रहे हैं कि 60 सीटें हमें मिलनी चाहिए, तो शिंदे का कहना है कि 80 से 90 सीटें हमको मिलनी चाहिए। लेकिन भाजपा मुझे लगता है कि 180 170 सीटों के नीचे बिल्कुल राजी नहीं होगी। इसीलिए फॉर्मूला कैसा होगा, सीट शेयरिंग का गणित कैसे बिठाया जाएगा, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। लेकिन भाजपा 170 सीटों पर अड़ी हुई है और उसी की समीक्षा यहाँ पर की गई है।
आप रहिए मेरे साथ गणेश ठाकुर, मैं लौटूंगी आपके पास।
ABP news आपको रखे आगे।